नमस्कार दोस्तों, Library science education में आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि DSSSB की वैकेंसी आने वाली थी, जिसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है, जो आप स्क्रीन में देख सकते हैं। और इसका मैं नोटिफिकेशन कंप्लीट अपने TELEGRAM चैनल में सेंड कर चुका हूँ। TELEGRAM चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूँ, वहाँ से आप TELEGRAM चैनल ज्वाइन कर लें। तो आज इस वैकेंसी के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे और साथ में मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि अगर अगर आप लोगों का कमेंट आया क्लास को लेकर तो मैं बहुत जल्द ये जो libraryan का एग्ज़ाम का क्लास होता है वो भी स्टार्ट कर दूंगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग एक एक करके देख लेते हैं कि क्या इसमें नोटिफिकेशन में क्या है। देखिए, जैसा कि ये आप देख सकते हैं स्क्रीन में, इसका फॉर्म जो है नाइनटीन्थ अक्टूबर से फिलअप होगा, जो कि एटीन्थ नवंबर तक इसका लास्ट डेट होगा। तो आप लोग लास्ट डेट का वेट ना करें, बल्कि जितना जल्दी हो सके इस फॉर्म को अप्लाई कर देंगे। चलिए अब इसमें क्वालिफिकेशन वैकेंसी की बात करते हैं। दोस्तों, यहाँ पे बहुत सारे टीचिंग की भी वैकेंसी है, लेकिन मैं हम लोग यहाँ पे libraryan के बारे में चर्चा करते हैं, ठीक है। बाकी आप नोटिफिकेशन में देख सकते हैं। देखिए, सबसे पहले libraryan की ग्रेड पे आपको पता है कि छियालीस सौ होती है, जिसे लेवल सेवन कहते हैं। इसमें ई डब्ल्यू एस के थर्टीन वैकेंसी है, जनरल के यानी यू आर के अनरिजर्व के ट्वेंटी फाइव हैं, उसी तरह ओ बी सी के थर्टी टू, एस सी के ट्वेंटी सेवन, एस टी के थ्री और टोटल मिला के हंड्रेड वैकेंसी है। पी डब्ल्यू टी के फोर है, ठीक है। टोटल हंड्रेड काफ़ी अच्छी वैकेंसी होती है। और ठीक अब इसके कुछ दिन के बाद आपको के वी एस का भी वैकेंसी देखने को मिलेगा, जिसमें इससे ज़्यादा उसमें सी, सीट होंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग क्वालिफिकेशन की बात करते हैं। और इससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं दोस्तों, ये बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है आप लोगों के लिए। इसका तैयारी आप करें और इसके, इसके लिए आप जितने हो सके अधिक से अधिक मेहनत करें ताकि आप इसमें क्वालिफाई कर पाएँ, ठीक है। देखिए, क्वालिफिकेशन को लेके बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन होती है कि एक्सपीरियंस मांग रहा है, इसमें कंप्यूटर सर्टिफिकेट क्या है। मैं आपको सारा डाउट आज क्लियर करने वाला हूँ। देखिए, सबसे पहले इसमें नंबर वन में क्या लिखा है, एसेंशियल क्वालिफिकेशन, जो कि आपके पास होनी चाहिए। पहला डिग्री, यानी आपने ग्रेजुएशन का पढ़ाई किया होगा। उसके बाद आपको इसमें लिखा हुआ है बैचलर डिग्री और equivalent diploma in library science a recognise university, ठीक है। कहने का मतलब कि आपके पास बी एल आई एस का डिग्री होना चाहिए। और डिप्लोमा के बारे में लिखा है, तो डिप्लोमा को देख के आपको कन्फ्यूजन नहीं, कन्फ्यूज नहीं होना है, कहीं कहीं इसका डिप्लोमा भी बोला जाता है, ठीक है। और एक कोर्स होती है सिक्स मंथ की, सी एल आई एस, जिसे इग्नू में बोलते हैं, सर्टिफिकेट कोर्स होती है, तो उसके बारे में यहाँ चर्चा नहीं किया गया है। कहने का मतलब क्या है, अगर आपके पास वन डिग्री, वन ईयर की Library Science की डिग्री है तो आप एलिजिबल हैं, ठीक है। और वन ईयर की डिग्री आपको ग्रेजुएशन के बाद ही होती है। उसके बाद थर्ड नंबर में क्या लिखा है, experience of two years in library. कहने का मतलब क्या है दोस्तों कि देखिए, इसमें एक्सपीरियंस होना चाहिए, क्या ये कंपलसरी है, तो इसके बारे में हम लोग आगे देखते हैं। देखिए लिखा और one year certificate in computer application from recognise institute और इक्विवेलेंट। कहने का मतलब क्या है, या तो आपके पास दो साल का libraryan का एक एक्सपीरियंस होना चाहिए, या फिर वन ईयर का जो कंप्यूटर कोर्स होता है वो होना चाहिए। तो कंप्यूटर का कोर्स दोस्तों ये कोई बड़ी बात नहीं है, आप, आपने कंप्यूटर सीखा ही होगा, टैली सीखा होगा, D C A, D C सीखा होगा। तो जो वन ईयर के किसी भी इंस्टीट्यूट में सिखाए जाते हैं वहाँ के आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। कहने का मतलब क्या है कि आपने अगर वन ईयर का कंप्यूटर कोर्स किया है तो उसका जो आपके पास सर्टिफिकेट होगा या सर्टिफिकेट मिलता है तो आप एलिजिबल हैं। इसमें कोई ऐसे लिखा हुआ नहीं कि आपके पास प्रोग्रामिंग का नॉलेज होना चाहिए, बस वन ईयर का सर्टिफिकेट होना चाहिए और बी एल I S का डिग्री, आप एलिजिबल हैं। और किसी भी तरह का डाउट होता है तो हमें हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। दोस्तों एप्लीकेशन की फ़ी जो होगी एग्जामिनेशन फ़ी वो हंड्रेड रुपीज़ है और बहुत सारे इसमें कैंडिडेट को एग्जाम पेड है, यानी उनका फ़ीस नहीं लगेगा। तो स्क्रीन में आप देख सकते हैं। और दोस्तों देखिए इसमें एग्ज़ाम जो आपका रिटन एग्ज़ाम होगा उसमें देखिए मिनिमम आपको फोर्टी परसेंट लाना है जनरल ई डब्ल्यू एस के लिए, ओ बी सी के लिए जो कि दिल्ली के होने चाहिए उनके लिए थर्टी फाइव परसेंट है और S T S C P H या पी डब्ल्यू डी के लिए थर्टी परसेंट है। और एज रिलैक्सेशन की बात की जाए तो जैसा कि गवर्नमेंट एग्जाम में मिलता है, यहाँ पे लिखा हुआ है एस टी एस सी के लिए फाइव इयर्स का है, ओ बी सी के लिए three years, P W D के लिए टेन ईयर और P W D plus S T S C के लिए फिफ्टीन ईयर का है और P W D plus O B C के लिए थर्टीन ईयर्स का है। और दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात कि जनरल कैंडिडेट के लिए इसमें एज जो रखा गया वो थर्टी ईयर्स रखा रखा गया, आप स्क्रीन में देख सकते हैं, ठीक है। अगर आपका थर्टी ईयर्स से कम एज है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों ये मैं शॉर्ट नोटिफिक इन्फॉर्मेशन आपको दे दिया हूँ, आप डिटेल से नोटिफिकेशन मेरे TELEGRAM चैनल में अवेलेबल है, ये नोटिफिकेशन को आप पढ़ पढ़ सकते हैं। और दोस्तों अगर आप लोगों का रिक्वेस्ट आया, मुझे कमेंट आया अधिक से अधिक, तो मैं बहुत जल्द बहुत बेहतरीन क्लास Library Science का स्टार्ट करूँगा, ठीक है। और अभी मैं बी एल आई एस का जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो भी अपलोड कर रहा हूँ कंटिन्यू, उसका भी क्लास में एक दो वीडियो अपलोड कर चुका हूँ। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अधिक से अधिक लोग अधिक से अधिक लोगों तक शेयर कर दें, ठीक है, ताकि उनका भी हेल्प हो पाए और इन्फॉर्मेशन मिल पाए। और साथ में दोस्तों जितने भी वैकेंसी आती है, कुछ कम वैकेंसी आती है, कुछ अधिक आती है, उसका इन्फॉर्मेशन में नोटिफिकेशन गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों अपने TELEGRAM चैनल में सेंड करता रहता हूँ। तो चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से आप ज्वाइन कर लें। कोई डाउट आती है, किसी तरह का आपको मदद चाहिए तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।